पूरे देश में लोकसभा चुनाव की धूम मची हुई है, लेकिन rajasthan में इसके अलग ही समीकरण नजर आ रहे हैं। बार बार पीएम rajasthan में रैलियां कर रहे हैं, चुनाव प्रचार कर रहे हैं और अब पहुंच चुके हैं किरोड़ी के गढ़ यानी कि दौसा लोकसभा क्षेत्र में। तो किस तरह से किरोड़ी लाल मीणा, पीएम मोदी जी और कन्हैया लाल मीणा मिलकर करेंगे मुरारी लाल मीणा का गेम खत्म करेंगे, इसी मुद्दे पर चर्चा इस वीडियो में। क्या पीएम मोदी की रैली समीकरणों को बदल पाएगी जो दौसा में बन रहे हैं अलग-अलग तरीके के? सब कुछ डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, इसलिए आखिर तक बने रहेगा हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा और इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं हमारे editor in chief Varun Bhansali ji. Sir, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि पीएम मोदी एक बहुत बड़ा फेस है, जहां जाते हैं वहां के समीकरण जो पहले बने हुए थे वो सारे ढहस-महस हो जाते हैं और नए बनना शुरू हो जाते हैं। दौसा लोकसभा क्षेत्र की जब हम बात करते हैं तो दौसा में अभी काफी टक्कर जो देखी जा रही है दोनों तरफ से बहुत ही ज्यादा दिलचस्प भी है। और अगर उस राजनीतिक टक्कर को हम देखें तो क्या पीएम की ये जो रैली है वो उनको बदल पाएगी बीजेपी के फेवर में?
देखिए, rajasthan में जिन सीटों पर थोड़ा बहुत चैलेंज माना जा रहा था उसमें एक दौसा भी थी। वो इसलिए क्योंकि दौसा में कांग्रेस ने जिस व्यक्ति को खड़ा किया है वो कई बार का मंत्री रह चुके हैं और कहीं ना कहीं sachin pilot खेमे से आते हैं मुरारी लाल मीणा, और उनके पास sachin pilot के द्वारा दी गई फॉलोइंग भी है और उनकी अपनी भी कुछ-कुछ फॉलोइंग वहां पर है।
हम्म।
लेकिन जिस तरीके से किरोड़ी लाल मीणा का जो ओहदा है दौसा में, उसके पांव के भी बराबर मुरारी लाल मीणा की फॉलोइंग नहीं है।
हम्म।
एक तबका ये भी कह रहा था कि किरोड़ी लाल मीणा को जो चीफ मिनिस्टर नहीं बनाया गया या फिर उनको मिनिस्टरियल पद बड़ा नहीं दिया गया, उसके गुस्सा स्वरूप जो लोग हैं उसका फायदा मुरारी लाल मीणा को मिलेगा। लेकिन वैसा होना बिल्कुल भी धरातल पे लग नहीं रहा, क्योंकि किरोड़ी लाल मीणा का कद इतना बड़ा है कि उनको पद की शायद जरूरत नहीं है।
हम्म।
आप देखिएगा, पेपर लीक पर काम करना है, वो भले ही होम मिनिस्टर ना हो, लेकिन आज भी सबसे जबरदस्त काम वही कर रहे हैं।
हम्म।
आज भले ही वो चीफ मिनिस्टर या डिप्टी चीफ मिनिस्टर नहीं हो, लेकिन लोकप्रियता की दृष्टि से आज भी वो सबसे जबरदस्त काम कर रहे हैं। ऐसे में किरोड़ी लाल मीणा खुद भी कद से बड़ा कुछ नहीं मानते, पद को उतना तवज्जो नहीं देते। और सबसे बड़ी बात यह है, किरोड़ी लाल मीणा को चाहने वाले लोग वो उनको ऐसे चाहते हैं कि उनके ऊपर के कोई भी चीज नहीं देखते। हाल ही में उन्होंने जो उनका गांव है मीना हाई कोर्ट, वहां पर तमाम सारे प्रबुद्धजन जो इस एरिया के हैं दौसा के, उनकी बैठक ली और वहां पर साफ-साफ कहा कि ये सीट तो जितवानी है ही।
हम्म। जी।
और उस बैठक का निष्कर्ष बहुत पॉजिटिव निकला। उस पर से जब अब प्रधानमंत्री मोदी की रैली होगी तो आप देखिए किरोड़ी लाल मीणा और प्रधानमंत्री मोदी, ये दोनों एक राजस्थान में, एक पूरे देश और विश्व में इतने कद्दावर लोग हैं कि लोकसभा चुनाव की जहां बात है ना, तो उसको पाट नहीं पाएगा और कोई, क्योंकि साफ और सीधी बात है, लोकसभा चुनाव देश को चलाने के लिए होते हैं, देश को चलाने की सरकार तय करते हैं।
तो आपको क्या लग जी। जी।
राजस्थान को चलाना यह बात नहीं है, देश को चलाने की बात है।
हम्म।
तो यहाँ लोग देखते हैं प्रधानमंत्री मोदी या राहुल गांधी, और वो देखकर वो वोट करते।
जी। इसके साथ साथ मैं जानना चाहूंगी कि जो मीणा समाज में नाराजगी थी, जो हम अगर पूर्वी राजस्थान की बात करें तो पूर्वी राजस्थान में जो अ, किरोड़ी लाल मीणा जी को जो पद नहीं मिला, जो सोचा जा रहा था, जिस वजह से सोचा जा रहा था, वो वजह पूरी नहीं हुई। तो क्या ये नाराजगी अब कम हो जाएगी पीएम की रैली के बाद?
देखिए, आप देखिए, पूर्वी राजस्थान की सबसे बड़ी समस्या पानी है।
हम्म।
उस पानी की समस्या को हल करने के लिए ईआरसीपी आएगा, लाएंगे, तब लाएंगे, तब लाएंगे की बात कई सालों से चल रही थी।
हम्म।
भाजपा की सरकार यहाँ बनी, महज कुछ महीनों में ईआरसीपी तो आया ही आया, उसके अलावा ईआरसीपी को लाने के लिए जो पैसा लगना था वो राजस्थान की माली हालत बहुत खराब है, उसमें भी नब्बे फीसदी पैसा केंद्र से ले आए।
जी। हम्म। जी।
तो हम लोग जो ईस्टर्न राजस्थान में नहीं बैठे, उनको शायद पानी की उस किल्लत का अनुभव ना हो जो दौसा फेस कर रहा है। इसलिए ये ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट जो है वो दौसा के लिए बहुत बड़ी बात है। प्रधानमंत्री मोदी आकर फोकस इसी पे करेंगे और आप देखिएगा कि जब प्रधानमंत्री मोदी कुछ, कुछ भी चीज का भरोसा देते हैं तो वो भरोसा इस जबरदस्त तरीके से पेनिट्रेट होता है कि माहौल बदल सकता है और बदल जाएगा।
जी।
और पूरी तरह से मैं कहता हूं कि कन्हैया लाल मीणा भले ही एक किरोड़ी लाल मीणा या प्रधानमंत्री मोदी और किसी फेस से कंपेयर करें तो होंगे थोड़े नए फेस, लेकिन फिर भी जो ताकतें उनके पीछे है वो बहुत बड़ी है, किरोड़ी लाल मीणा की, प्रधानमंत्री मोदी की, और सबसे बड़ी बात डबल इंजन की सरकार की।
हम्म। हम्म।
क्योंकि ये तो देखिए कहीं ना कहीं स्पष्ट है ही कि प्रधानमंत्री लोगों को अगर किसी को बनाना है तो वो उसमें कोई खास ऑप्शन है नहीं, प्रधानमंत्री मोदी ही कहीं ना कहीं बनेंगे।
जी। हम्म।
फाइट जो है वो ये है कि सीटें कितनी आएंगी।
जी।
तो प्रधानमंत्री मोदी जब प्रधानमंत्री बनेंगे ये तय है, तो लोगों को ये भी पता है काम अगर करवाना है, अच्छा काम करवाना है तो डबल इंजन चाहिएगा।
हम्म।
और इसलिए लोग देर सवेर जो मतपेटियों में बात आएगी, जो ईवीएम में बात आएगी, वो मुझे लगता है निर्णायक होगी और वो कहीं ना कहीं मुरारी लाल मीणा के पक्ष में नहीं होगी।
जी, सही कहा आपने बिल्कुल ये, लेकिन मैं ये जानना चाहूंगी कि जैसे प्रदेश की अगर हम 25 लोकसभा सीटों की बात करते हैं तो उनमें से कुछ सीटें ऐसी हैं जो साख का सवाल बन गई है पार्टियों के लिए। आप चूरू देख लीजिए, बाड़मेर जैसलमेर लोकसभा क्षेत्र देख लीजिए, क्या उन्हीं में से दौसा सीट भी है?
देखिए, दौसा सीट का सवाल चूरू या जैसलमेर बाड़मेर जैसा नहीं, वो इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि चूरू में बगावत की गई है, यहां पर किसी किस्म की कोई बगावत नहीं है। जैसलमेर बाड़मेर में आप देखेंगे तो बहुत रोचक चीज है।
हम्म।
एक वो शख्स लड़ रहे हैं निर्दलीय जो हमेशा से भाजपा के ही होना चाहते थे और आज भी उनकी विचारधारा भाजपा की ही।
जी।
दूसरी तरफ बीजेपी के प्रत्याशी जो मंत्री हैं और तीसरी तरफ कांग्रेस से वो लड़ रहे हैं जो आज कांग्रेस का ही गठबंधन आरएलपी से छोड़े हुए हैं। तो आप देखिए यहां पर साफ स्पष्ट होता है कि hanuman beniwal से दगा करके कांग्रेस के टिकट पे लड़ने वालों को क्या जाट समाज वोट देगा?
जी।
ये चीज उनके अंदर घर कर गई। और फिर प्रधानमंत्री चुनने वाले चुनाव वाला तो लॉजिक बनता ही है, तो वहां बहुत अलग सिचुएशन है।
हम्म।
लेकिन दौसा की जो सिचुएशन है वो पूरी तरह से एक है, पानी चाहिए, कौन लाएगा और पानी जो लाएगा उसके साथ रहेंगे।
जी।
भरोसा किस पे कर सकते हैं? किरोड़ी लाल मीणा पे कर सकते हैं, प्रधानमंत्री मोदी पे कर सकते हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम जो इतनी बड़ी है ये सॉल्व यही लोग कर सकते हैं, क्योंकि इसका ट्रेलर तो ऑलरेडी आ चुका है, ईआरसीपी घोषित हो चुका है, नब्बे फीसदी पैसे के लिए एग्रीमेंट्स हो चुके हैं, बहुत बड़ी उम्मीद ऑलरेडी दौसा को मिल चुकी है। तो यहाँ वो माजरा नहीं है जो चूरू और बाड़मेर।
जी, अब वो वक्त गया जब आपके कहने से कोई बहकावे में आ जाएगा। लोगों को काम चाहिए और असल में जब ग्राउंड लेवल पर निकलकर हम दौसा निकले थे, वहां पर लोग सिर्फ और सिर्फ पानी के लिए त्राहिमाम कर रहे थे, फिर चाहे से महिला हो, युवा हो, बुजुर्ग हो, सात-सात दिन में एक दिन पानी आना और फिर उसके बाद अ, पानी की समस्या जो जड़ से हमने जानी, सभी लोगों ने यही कहा कि हम उसी को वोट देंगे जो हमारे लिए पानी लाएगा। और किरोड़ी और मोदी की जोड़ी ये मैजिक कर सकती है, क्योंकि उसका ईआरसीपी का जो भी फॉर्मूला है वो बीजेपी ला चुकी है, उस पर काम भी बीजेपी ही कर पाएगी। और ये डबल इंजन की सरकार जिस तेज गति से इस ओर बढ़ रही है, पानी की समस्या का समाधान भी उसी और तेजी से बढ़ता जा रहा है। अब देखना दिलचस्प होगा कि दौसा लोकसभा क्षेत्र की जनता क्या चाहती है, किस पर वो भरोसा करने वाली है और किस पर दिया गया ये भरोसा उनकी समस्या का समाधान कर पाएगा। ये तो आप बखूबी जानते हैं। अगर आप भी आते हैं लोकसभा दौसा से। तो बताइएगा जरूर कि आपको क्या लगता है कि किरोड़ी मोदी की जोड़ी किस तरह से इस समस्या का समाधान कर पाएगी और मिशन 25 में दौसा लोकसभा सीट की जो इंपॉर्टेंस है वो किसी से छुपी नहीं है। अब देखना दिलचस्प होगा कि आगे आने वाले समय में क्या होने वाला है, किसके फेवर में जाने वाली है ये सीट, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन आप जरूर बताइएगा आपकी राय इस मुद्दे पर। कैसा लगा वीडियो ये भी जरूर बताइएगा और ऐसे ही और वीडियोस के लिए देखते रहिए rajasthan samvad. नमस्कार।
कोरोना सोलटेक क्वालिटी, डेडिकेशन और कस्टमर सेटिस्फेक्शन को प्रायोरिटी पर रखते हुए हर इंडस्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी में कॉस्ट सेविंग कराने और उन्हें रिन्यूएबल एनर्जी की ताकत देने के लिए लगातार काम कर रहा है, क्योंकि कोरोना सोलटेक में हमारा मानना है कि देश के रिसोर्सेज को सस्टेनेबल बनाने के लिए ज़रूरी है कि हम सबका उसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन हो। इसीलिए सोलर प्रोजेक्ट्स की टाइमली डिलीवरी करते हुए एक पार्टनर की तरह आपकी इंडस्ट्री को हम अपडेट करते हैं और हमेशा आपकी सर्विस के लिए तत्पर रहते हुए सोलर एनर्जी का पूरा पोटेंशियल आपको मिले, इसी दिशा में काम करते हैं।